प्रतियोगिता प्रतियोगिता का आयोजिन नारेंपूर को मिला हुआ है जहां ये प्रतियोगिता पचिस मई और चब्यस मई को दो दिवसीय रखी गई है प्रतियोगिता में चांपा की टीम मुख्य कोच पुषकर दिनकर साय कोच प्रभात जांग्डे की नेतुरत में कुल 25 अदस्य टीम नारायनपूर के लिए कूच कर रही है प्रतियोगिता में जाने के पूर्व अच्छा प्रदोशन करने ही तू मलखंब अखाडा कुटारा बोर्ड की ग्राम पंचायत के सरपंच चंदन रात रे वरेश्ट सिक्षक बंसिलाल कुर्रे अभिवावक योगेश्वर साहुवै नारायन राय उपसित रहे वे बच्चों को बेहतर प्रदोशन करने के लिए अपनी शुब कामनाय प्रेशित की गई वही जिला मलखंब असोसियेशन के अध्यक्षिर केमराज जैक और उपाध्यक्षिर संतोश लहरे सहे सची मनीश कुमार सिंग सारवा सनक्षक उमेश भारगार मांगदर्शक डॉक्टर आगर जिले के मलखंब प्रेमी वे क्रेशर उद्यमी सुभाष पटेल वे प्रकर्यादव ने शुब आशिरवाद वीजियो कॉन्फरेंस के माध्यम से दिया हमारी टीम आज राजिस्तरी मलखं प्रतिवक्ता के लिए नराणपूर प्रस्थान कर रही है वह प्रतिवक्ता 25 मई और 26 मई दो दिवसी राजिस्तरी प्रतिवक्ता है जहाँ पर हमारी टोटल 25 की इकाई जिसमें 12 वर्ष, 14 वर्ष, 16 वर्ष और 16 वर्ष अबव और 18 अठारा अबव यह स्रेडी है हमारी बच्चों की यह सभी हमारे बच्चे भाग लेने जा रहे हैं और हमारी तयारी बहुत अच्छे लेवल पर हुई है हमें पक्का यकिन है कि हम वह पर जाकर अपने गाओं का अपने जीले का नाम रोशन करेंगे जीला मलखम, जीला गांगी चापा, ग्राम कूट्रा बोर्ड में हमारे जितने भी बच्चे हैं मलखम के उन सभी को नरायर पूर जा रहा है मेरी सुप कामना है कि ये अच्छा करवेशन करें और जीला जीट कर लाएं और हमारे जाओ के सभी के रोश से बहुत-बहुत कुछ कामना है हमारे बच्चों को